रायसेन बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट। धान पर चला ट्रैक्टर, किसान करे क्या, किसान भगवान भरोसे। सितंबर के महीने में अप्रैल जैसी धूप बता रही है, इस साल मध्य प्रदेश में सूखे के आसार हैं। बीते एक महीने से बारिश न होने के कारण रायसेन जिले के कई किसान अपने धान के खेतों में ट्रैक्टर से जुताई करने को मजबूर हो रहे हैं। यानी किसान बारिश और पानी के अभाव में किसान खुद अपने खेत में खड़ी धान की फसल को तिल तिल कर मरता देख रहा है। अब अगली फसल के लिए धान को नष्ट कर अगली फसल की तैयारी करने में लग गए हैं। एक और किसान के खेत में प्राकृतिक आपदा आई हुई है तो वहीं सरकार और प्रशासन चुनावी तैयारियों में व्यस्त हैं। रायसेन जिले में जिला प्रशासन भारत निर्वाचन आयोग के वरिष्ठ उप निर्वाचन आयुक्त धर्मेंद्र शर्मा विश्व प्रसिद्ध सांची के बौद्ध स्तूपों का पर्यटन करने में व्यस्त हैं और इधर किसान बेमौसम की बेरुखी और बिजली के अभाव में खेतों में खड़ी धान को फसल पर ट्रैक्टर चलाने के लिए मजबूर हैं। रायसेन जिला मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा धान उत्पादक जिला है। यहाँ इस साल करीब दो लाख पचासी हजार हेक्टेयर इलाके में धान की फसल लगाई गई है। इसमें इस साल उत्पादन गिरने के आसार आपके जेबों पर भी पड़ने वाला है, क्योंकि जब पैदावार कम होगी तो महंगाई बढ़ेगी और आम आदमी की थाली में आने वाले बासमती चावल अब और महंगे होंगे। किसानों ने छोड़ी बारिश की आस, अब अगली फसल खराब ना हो इसलिए कर दी बखरनी। मानसून की मार धान पर खड़ी फसल बखरने लगे हैं बेगमगंज तहसील के किसान। सोयाबीन के पौधों से फूल और फली झड़ने लगे हैं। सोयाबीन में इल्ली, पाला, मैजिक रोग ने दे दी है आमद। मक्का की फसल सूखने लगी, मक्के के भुट्टे में आए नहीं हैं दाने। सरकार से किसान कर रहे हैं मुआवजे की मांग। एक माह से भी अधिक समय से बारिश न होने के कारण किसानों ने अब बारिश की उम्मीद छोड़ दी है। यही वजह है कि अब आगामी सीजन की फसल के लिए खेतों में खड़ी धान मक्का की फसल पर बखरनी शुरू कर दी है। जहां पानी के संसाधन नहीं है वहां स्थिति और ज्यादा विकराल हो रही है। जहां पानी के संसाधन है वहां फसल बचाने के लिए किसान प्रयास कर रहे हैं, लेकिन यह नाकाफी है। स्थिति यह है कि सोयाबीन की फलियां सूख कर गिरने लगी हैं।
इल्ली का प्रकोप भी बढ़ने लगा है। यदि कुछ दिन और बारिश नहीं हुई तो किसान को तो सिंचाई शुरू करनी पड़ेगी या फसल को बखरनी करना पड़ेगी। किसानों की माने तो सोयाबीन की फसल के साथ धान और मक्का में अभी पानी की जरूरत है, क्योंकि अधिकांश फसल में फलियां आ चुकी हैं, वहीं मक्के के भुट्टे निकल आए हैं। पानी ना गिरने से सोयाबीन की फलियां सूख रही हैं और दाना भी छोटा पड़ रहा है। वहीं मक्का के भुट्टे में दाने नहीं आ रहे। किसान आसमान की ओर टकटकी लगाए देख रहा है कि बारिश कब होगी। रायसेन बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad
पानी गिर नहीं रहा है भाई, आंगली तैयारी कर रहा है ज़मीन की। आंगली बोनी तो करने पर है, का करें जब पानी नहीं गिर रहा तो धान को का करें।
फ़सलें सूख रही हैं और का कछु बखरवा दई महीना भर से पानी नहीं गिरवा है। अब कोई उपाय नहीं है अब जितने खर्च लग सो फसल में लगा दई अब का। तो कछु नहीं अब सरकार जो कछु कर दे बस वही है ना।
फ़सलें बिल्कुल सूख गई हैं। एक महीना से करीब पानी नहीं गिरो और दो या तीन दिन और देखते हैं। इसके बाद में ये मक्का भी बखरवा दे हैं।